हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब सेशन। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने पढ़ाने वाला हूं complex number, जो कि csir net, iit jam, rpsc first grade, second grade या टीजीटी पीजीटी के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। तो आप ज़रूर इन क्लासेस को अटेंड करिए। सुन, बात करेंगे आज कॉम्प्लेक्स के अंदर कि सबसे पहले complex number होता क्या है। अल्टीमेटली यहाँ पे हम बात करते हैं आयोटा, और आयोटा को हम यहाँ पे रूट माइनस वन से डिनोट करते हैं ना। अगर हम बात करें तो सुन, आयोटा जो होता है वो रिप्रेजेंट करता है रूट माइनस वन, है ना। जब भी हमारे पास कोई भी इमेजिनरी वैल्यू होती है, है ना, तो उसको हम आयोटा की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ पे, है ना। स्टूडेंट, अगर बात करी जाए आयोटा, अगर मैं इसका स्क्वायर करूं तो बेटा इसकी वैल्यू हो जाती है माइनस वन। अगर मैं इसको आयोटा क्यूब करूं तो ये माइनस का आयोटा हो जाएगा। अगर मैं इसको एक और बार आयोटा से मल्टीप्लाई कर दूं तो बेटा ये हमारे पास क्या आ जाएगा, वन हो जाएगा। क्या इसको पावर फोर कर दो बेटा, जब इसको पावर फोर करोगे तो ये आएगा माइनस वन की पावर फोर और ये हमारे पास वन बाई टू है। तो सुनिए आएगा iota power four is equal to minus one का स्क्वायर, तो iota power four is equal to one हो जाता है ना। तो ये ध्यान देने की आवश्यकता है। स्टूडेंट, आपके सामने थोड़ा सा आयोटा के बारे में और भी हम डिस्कस करेंगे। ये अल्टीमेटली हमारे पास एक तरह से इमेजिनरी नंबर से डिनोट किया जाता है, है ना। और जब भी हम बात करते हैं complex number की, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं स्टूडेंट, जब भी हमारे पास कोई भी नंबर होता है जो कि complex number है, उसको हम डिनोट करते हैं एक्स प्लस आयोटा वाई, जहां पर एक्स जो होता है वो रियल पार्ट होता है एंड वाई जो होता है वो उसका इमेजिनरी पार्ट कहलाता है, और ये हमेशा पेयर में होते हैं, है ना, ठीक है। इसमें जो z होता है उसका कॉन्जुगेट जो होता है उसको हम z बार से डिनोट करते हैं, तो वो हमारे पास x माइनस आयोटा वाई होता है ना। अगर मैं आपके सामने यहाँ पे रिप्रेजेंट करूं उसको, है ना, मान लीजिए हमारे पास x axis है, तो ये रि, ये रियल पार्ट को डिनोट करता है और ये हमारे पास इमेजिनरी पार्ट को डिनोट करता है। अगर मान लीजिए यहाँ पे कोई कोऑर्डिनेट दे रखा है वन कॉमा वन, तो बेटा यहां से हम जानते हैं इसकी, इसको हम वन प्लस आयोटा से डिनोट करेंगे कॉम्प्लेक्स में, राइट, है ना, ठीक है। और अगर हम बात करें सुनिए, तो यहां से अब मैं आपके सामने जो काम की चीज है वो बताने की कोशिश करूंगा। इसमें कोई भी complex number है, प्लीज ध्यान दीजिएगा, अगर मैं इसको रिप्रेजेंट करूं कॉम्प्लेक्स में तो वन प्लस आयोटा आएगा, जहां पर x एक्चुअली हमारे पास होता क्या बेटा, x प्लस आयोटा वाई होता है, जहां पर x कोऑर्डिनेट यहां रखते हैं और y कोऑर्डिनेट यहां रखते हैं ना। This is x plus iota y, right.
अब बात करते हैं सुन यहाँ पे कि जो कॉम हमारे पास ये नंबर होता है वन प्लस आयोटा, इसको हम पोलर फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और पोलर फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं तो इसका तरीका क्या होता है ये समझने की कोशिश करिएगा प्लीज, समझाने की कोशिश करता हूं। बेटा अगर ये हमारे पास यहाँ पे, तो हम जानते हैं ये डिस्टेंस वन है और ये डिस्टेंस भी हमारे पास वन है। प्लीज ध्यान दीजिएगा, जब भी हम किसी कोऑर्डिनेट को पोलर की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं तो वहां पे हमारे पास जो कोऑर्डिनेट, देखो सुनो मेरी बात है ना बेटा, हमारे पास क्या होता है, एक पॉइंट है जिसको हम कार्टेशियन में डिनोट करते हैं, कार्टेशियन मतलब एक्स और वाई में, तो ये दिखाता है कि सुन यहां से यहां तक एक्स की दूरी कितनी है और यहां से यहां तक वाई की दूरी कितनी है ना। भाई इसी पॉइंट को हम पोलर में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। पोलर फॉर्म ये बताती है कि भाई ये जो पॉइंट है इसकी ओरिजिन से डिस्टेंस कितनी है और ये एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है, है ना। ये यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस होती है इसको हम आर से डिनोट करते हैं और ये जो एंगल होता है इसको थीटा से डिनोट करते हैं, इसका जो कोऑर्डिनेट होता है वो आर कॉमा थीटा होता है, राइट। तो जो भी हमारे पास complex number है इस complex number को हम पोलर में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब पोलर में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो सुन यहां पे हमारे पास <coughs> सॉरी सुन पोलर में रिप्रेजेंट करने का हमारे पास तरीका होता है ना। I am requesting you please, जो भी स्टूडेंट मुझे यहाँ पे सुन रहे हैं, मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि जो भी चीजें मैं सब प्रोवाइड कर दूंगा वन बाय वन, है ना। बस आपसे निवेदन है कि आप थोड़ा शांति से मेरी बातों को सुनने की कोशिश करिए ना, ठीक है। आप खाली यहाँ पे टाइम पास करने आए और खाली पीपीटी लेने आए हैं और आप आ, मतलब सिर्फ ये सब करने के हाँ चलो ठीक है हमें कैसे भी करके कंटेंट मिल जाए, तो हम मैं निवेदन करूंगा कि आप अपना समय बर्बाद कर रहे हैं यहाँ पे, है ना। तो सुन यहाँ पे बताना चाह रहा हूँ कि अगर ये बात करी जाए तो यार यहाँ पे ये आर जो होगा वो ये रिप्रेजेंट करेगा और ये पाइथागोरस थ्योरम से हम बात करें तो बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू होती है वन प्लस वन, है ना बेटा, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, राइट, है ना। एक छोटा सा थोड़ा सा बता ही देता हूं ताकि आपको चीजें समझ में आए। मान लीजिए, है ना, मैं एक थोड़ा सा कहानी बताना चाहता हूं ताकि आपको फार्मूला याद भी हो जाए। बेटा अगर ये x कोमा वाई है और अगर मैं इसको पोलर में रिप्रेजेंट करता हूं तो हम जानते हैं ये x होता है और ये y होता है, और बेटा r की जो वैल्यू होती है वो हमारे पास होती है under root of x square plus y square. और अगर मैं आपसे बोलूं कि थीटा कितना होगा तो बेटा यहाँ पे फार्मूला होता है tan theta is equal to perpendicular upon base, that is y by x. तो थीटा की जो वैल्यू होती है वो हमारे पास होती है tan inverse y by x, right. तो यार ये आपको ध्यान देने की जरूरत है बेटा, आपको यहाँ पे डिनोट दिखाना है आर और ये होता है थीटा, ये दोनों निकालना है, फिर हम यहाँ पे इसको पोलर में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे ध्यान दीजिएगा बेटा, यहाँ हमारे पास आर की वैल्यू निकालेंगे, ये x, x की वैल्यू वन है, y की वैल्यू वन है, तो बेटा ये आएगा under root of one square plus one square that is root two. और थीटा की जो वैल्यू होती है वो हमारे पास होता है सुन tan inverse y by x, बेटा वाई और वन ये है, तो बेटा थीटा इज इक्वल टू ये आएगा टेन इनवर्स वन। और हम जानते हैं कि थीटा की वैल्यू वन कब होती है, टेन, टेन वन कब आ, होता है हमारे पास, टेन थीटा वन कब होता है, जब थीटा की वैल्यू पाई बाय फोर हो जाती है, राइट। तो सुन ये हमारे पास थीटा आ गया, ये हमारे पास आर आ गया।
अब इसमें कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, देखो बहुत इंटरेस्टिंग चीज समझाना चाह रहा हूं, प्लीज समझने की कोशिश करना। बेटा z को कार्टेशियन में रिप्रेजेंट किया जाता है x प्लस आयोटा y से। अगर मैं इसको रिप्रेजेंट करना चाहता हूं पोलर में तो इसको लिखा जाता है r e की पावर आयोटा थीटा, है ना, इसको इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है। जैसे मैं आपके सामने बोलना चाहता हूं कि बेटा इसकी वैल्यू वन प्लस आयोटा है, तो अगर मैं r की वैल्यू और थीटा की वैल्यू यहां रखूं तो यार वन प्लस आयोटा आना चाहिए, करके देखते हैं। तो बेटा r की जो वैल्यू है वो कितनी है बेटा, यहाँ पे हमारे पास क्या आ रही है रूट टू, और थीटा हमारे पास कितना आ रहा है बेटा, ये आ रहा है पाई बाय फोर। सुन आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बताना चाहता हूं, e की पावर आयोटा थीटा जो होता है उसकी वैल्यू होती है cos theta plus iota sine theta. सुन ये एक फार्मूला है जो कि आपको याद रखने की आवश्यकता है। तो सुन यहाँ पे जैसे हम इसको खोलेंगे तो z is equal to ये आएगा रूट टू, बेटा इसकी वैल्यू आएगी cos pi by four plus iota sine pi by four, है ना। अब मैं आपके सामने बोलना चाह रहा हूं कि भैया ये इसका पोलर फॉर्म होता है, ये इसका पोलर फॉर्म होता है। आप बोलोगे सर कैसे, क्या इसकी वैल्यू यही आती है क्या? बिल्कुल यही आती है, करके देख लीजिए बेटा। z की वैल्यू रूट टू आएगी और ये आएगा one by root two and ये आएगा आयोटा वन बाई रूट टू, बेटा वन बाई रूट, इस रूट टू को मल्टीप्लाई करो वन प्लस आयोटा आएगी। तो इस तरह से हम यहाँ पे पोलर में रिप्रेजेंट करते हैं। तो स्टूडेंट अगर आपको किसी भी कोऑर्डिनेट को पोलर में रिप्रेजेंट करना है तो बहुत इजीली आप यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपके सामने एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं। कोई आपसे ये पूछे कि भैया z is equal to हमारे पास यहां पे ये दे रखा है, ध्यान दीजिएगा। अगर आपसे बोला जाए कि z is equal to one minus iota दे रखा है, आपसे बोला जाए कि भैया इसको पोलर में रिप्रेजेंट करो, पोलर में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो आपको ये पहले देखना पड़ेगा ये कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है, है ना। अगर आपने ये कर लिया, क्योंकि हम जानते हैं कि z का पोलर रिप्रेजेंटेशन r e की पावर आयोटा थीटा होता है, या फिर हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं cos theta plus iota sine theta. हमें r और थीटा चाहिए, पर स्टूडेंट हमें इससे पहले यह चाहिए कि ये कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है। तो बेटा हम जानते हैं z की value x plus iota y हो रही है, जहां पर x की वैल्यू यहां पे अगर देखें, अगर हमें लिखना है यहां पे वन माइनस आयोटा, तो बेटा x की वैल्यू वन और y की वैल्यू माइनस वन है, और x की वैल्यू वन और y की वैल्यू माइनस वन, बेटा यहां पे ये कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, तो बेटा इसका क्वाड्रेंट देख लेते हैं, उससे आपको समझ में आ जाएगा। बेटा यहां पे अगर बात करी जाए तो x1 और y माइनस वन, मतलब ये हमारे पास इस क्वाड्रेंट में आएगा, that is one comma minus one. तो हमें यहां से यहां के बारे में बात करनी है, तो भैया टेंशन मत लो, काम हो जाएगा। हमें यहां पे r की वैल्यू चाहिए और थीटा की वैल्यू चाहिए। बेटा r की वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, अभी मैंने बताया था, r की वैल्यू होती है under root of x square plus y square. और नहीं समझ में आ रहा तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं बेटा, ये x है, ये y, यहां से यहां तक की डिस्टेंस वन है, यहां से यहां तक की डिस्टेंस माइनस वन है, भैया यहां से आपका वैल्यू आएगा, आपको भाई रोने की जरूरत नहीं है ना, वन स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर बेटा ये रूट टू हो जाएगा, राइट। अगर आपसे बोला जाए कि थीटा की वैल्यू क्या होगी तो बेटा ये होता है tan inverse y by x, बेटा वाई और एक्स की वैल्यू रख दीजिए, है ना। तो सुन वाई और एक्स की वैल्यू रखेंगे तो ये आएगा हमारे पास टेन इनवर्स, वैसे देखा जाए तो सुन पॉजिटिव वैल्यू रखिए, नेगेटिव मत रखिए। जैसे आप वैल्यू रखेंगे तो वन आएगा बेटा, यहां से हमारे पास पाई बाय फोर आएगा, पर चूंकि ये हमारे पास फोर्थ क्वाड्रेंट में आ रहा है तो बेटा जो एंगल आएगा वो नेगेटिव आएगा यहाँ पे, तो बेटा यहां से हमारे पास जो थीटा आएगा वो कितना आएगा बेटा, माइनस का पाई बाय फोर आएगा। बस ये आपको ध्यान देने की आवश्यकता है, ये वैल्यू उठा के यहां रख दीजिए तो इसका जो पोलर रिप्रेजेंटेशन होगा वो हमारे पास हो जाएगा root two and cos minus pi by four plus iota sine minus pi by four. बेटा सॉल्व करेंगे बिल्कुल ये का यही आएगा, राइट। सो यार ध्यान ध्यान देने की, आगे बढ़ते हैं, है ना, ठीक है। इधर देखिए आप लोग, इसमें आगे समझने की कोशिश करते हैं और चीजों समझते हैं। इसमें एक और चीज बात समझने की जरूरत है कि कोई भी Complex Number है इसको हम कैसे ऐड करते हैं, कैसे सब्ट्रैक्ट करते हैं, कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, कैसे हम डिवाइड करते हैं, कैसे हम इसका इनवर्स निकालते हैं, ये चार पांच चीजें आपको समझने की आवश्यकता है, है ना, ठीक है। इसमें ध्यान दीजिएगा, अगर हमारे पास दो Complex Number दे रखे हैं, ध्यान दीजिएगा, z1 is equal to one plus iota and z2 is equal to two plus three iota, मान लीजिए ये हमारे पास दे रखा है। आप सभी से एक निवेदन है, जिसको क्लास अटेंड करना है वो करे, जिसको नहीं करना है प्लीज जाए, पंचायती ना करे। ये जितनी भी क्लासेज है ये लाइव दूंगा, रिकॉर्डेड नहीं मिलेगी। आपको पढ़ना है तो पढ़िए, नहीं तो रवाना होइए। धन्यवाद। ये सभी क्लासेस आपको मैथ्स केयर ऐप पे बाद में रिकॉर्डेड दे दूंगा, अभी नहीं दूंगा। अभी सिर्फ मुझे क्लास के अंदर बच्चा लाइव चाहिए, जो मुझसे पढ़ना चाहता है वो पढ़े। बाकी आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं निवेदन करूंगा कि आ, फालतू की बकवास ना करें। सुन ध्यान दीजिएगा, Z1 and Z2 हमारे पास दे रखा है, तो सुन Z1 plus Z2 की बात करी जाए तो हमारे पास क्या आएगा, है ना। सुन ध्यान दीजिएगा, Z1 plus Z2 की बात करी जाए तो क्या करेंगे बेटा, 1 plus iota and 2 plus 3 iota, दो Complex Number को कैसे ऐड किया जाता है, तो बेटा रियल पार्ट रियल पार्ट से ऐड हो जाता है, इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट से ऐड हो जाता है। अगर आपसे बोला जाए कि कैसे हम इसको माइनस करेंगे यहाँ पे, तो सुन ध्यान दीजिएगा, z1 minus z2 करेंगे तो ये आएगा 1 plus iota minus two plus three iota आएगा। बेटा जब इसको माइनस करेंगे तो माइनस वन माइनस का टू आयोटा यहाँ पे आ जाएगा। क्लियर है? ठीक है। अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूं यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करूं z1 z2, तो बेटा ये आएगा 1 plus iota into two plus three iota आएगा। बेटा जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो टू एंड ये आएगा हमारे पास three iota plus two iota और बेटा आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस का वन होती है। बेटा जब सिंप्लीफाई करेंगे यहाँ पे ना आयोटा स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा तो बेटा ये आएगा माइनस वन प्लस का फाइव आयोटा आएगा। अगर मैं इन दोनों को डिवाइड करूँ तो कैसे यहाँ पे हम इसको डिवाइड करते हैं, ध्यान दीजिएगा, है ना। बेटा मैं z1 one upon z two की वैल्यू निकालूँगा, है ना। तो यार ये हमारे पास वैल्यू कितनी आएगी, one plus iota divided by two plus three iota, है ना। अब ये थोड़ा सा आपको ध्यान देने की आवश्यकता है, है ना। स्टूडेंट यहाँ पे क्या करेंगे, जब भी हमारे पास इस प्रकार का कोई कंसेप्ट आ जाता है तो डिनोमिनेटर में हमेशा हम आयोटा को हटाना चाहेंगे, तो हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको रेशनलाइज करना पड़ेगा, है ना। तो बेटा यहाँ पे इसको आप इसके कॉन्जुगेट, है ना, इस आयोटा को माइनस आयोटा पुट करने पर जो आता है उसको कॉन्जुगेट बोलते हैं ना। तो इससे यहाँ पे क्या करेंगे, इसको यहाँ लिख देंगे, राइट। तो बेटा यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, one plus iota into two minus three iota, बेटा ये आएगा a plus b into a minus b, तो बेटा आएगा a square minus b square आएगा, राइट। जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टू इसके आएगा, बेटा ये आएगा माइनस का थ्री आयोटा प्लस का टू आयोटा और आयोटा स्क्वायर बेटा ये आ जाएगा। यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करेंगे फोर, बेटा आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है और ये नाइन हो जाएगा। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो तीन और दो पांच minus iota divided by five. बेटा ये हमारे पास किसी भी Complex Number को हम जब डिवाइड करते हैं दो नंबर्स को तो इस तरह से यहाँ पे हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं। आगे बढ़ते हैं जी। Student definition number of form a plus iota b, जहां पर ए रियल पार्ट होता है, बी इमेजिनरी पार्ट होता है। अच्छा एक और चीज बताना चाह रहा हूं, कभी कभी हमारे पास ऐसी कोई इक्वेशन ले रखी है, मान लीजिए हमारे पास एक इक्वेशन दे रखी है four x plus iota y minus three is equal to three plus two iota, कोई आपसे ऐसा दे दिया जाए, है ना, मान लीजिए कि इक्वेशन दे दी जाए आपको, है ना, और आपसे बोला जाए कि भाई इसका रियल पार्ट और इमेजिनरी मतलब एक्स और वाई की वैल्यू क्या होगी। तो बेटा जब भी हमारे पास इस प्रकार का कोई भी प्रश्न आएगा, अच्छा नौ और चार तेरह आ रहा नहीं, हाँ जी बेटा ये तेरह आएगा, यस माफी चाहूंगा, है ना, ठीक है, इसमें ध्यान दीजिएगा, है ना। अगर इस प्रकार की कोई भी इक्वेशन दे रखी है तो बेटा रियल पार्ट रियल पार्ट के बराबर होता है, इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के बराबर होता है। तो बेटा फोर एक्स जो होगा वो हमारे पास थ्री हो जाएगा और y माइनस थ्री जो होगा वो टू के बराबर हो जाएगा, राइट। तो बेटा यहाँ पे x की वैल्यू जो आएगी वो थ्री बाय फोर आ जाएगी और y की वैल्यू जो आएगी वो हमारे पास फाइव आ जाएगी। तो यार ये आपको समझने की आवश्यकता है ना, तो इस तरह से भी हम यहाँ पे कर सकते हैं। इसमें एक कंसेप्ट और समझाना चाहता हूं जो कि बहुत प्यारा कंसेप्ट है। इसमें जब भी हमारे पास z की बात करी जाती है तो z को हम लिखते हैं x प्लस आयोटा y, तो इसका जो कॉन्जुगेट होता है उसको लिखते हैं हम x माइनस आयोटा y, है ना, ठीक है। कॉन्जुगेट को आयोटा की जगह माइनस आयोटा करके लिखा जाता है। अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूं, यहाँ पे क्या करूं बेटा, मल्टीप्लाई करूं ना, x plus iota y x minus iota y, है ना। तो बेटा ये जो वैल्यू आती है ये हमारे पास आती है x square plus y square, उसको बोलते हैं मोड जेड का होल स्क्वायर, है ना, ये याद रखने की जरूरत है। मोड जेड का जो होल स्क्वायर होता है वो हमारे पास होता है सुन x square plus y square. तो यार ये आपको समझने की आवश्यकता है, है ना, ये आपको यहाँ पे आना चाहिए। इसमें एक और चीज होती है कि जब भी हमारे पास कोई भी Complex Number है, प्लीज समझने की कोशिश करना, अगर हमारे पास कोई भी इक्वेशन, आप ये समझ लीजिए, है ना, तो उसके जो रूट्स होते हैं, हमेशा रूट्स की कंसेप्ट को हमें समझने की जरूरत है, है ना। जब भी हमारे पास कोई भी इक्वेशन जिसके रूट्स कॉम्प्लेक्स है तो वो हमेशा क्या होंगे, सुन पेयर में होंगे। जिसे मैं आपके सामने सवाल लेता हूं, सुन ध्यान दीजिएगा, है ना। सुन मान लीजिए मैं आपके सामने इक्वेशन लेता हूं, है ना, x square plus one is equal to zero. Please बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट समझाना चाह रहा हूं और ये कंसेप्ट बहुत प्यारा है, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, है ना। अगर हमारे पास कोई भी इक्वेशन है, इस प्रकार की समीकरण दे रखी है, सुनना मेरी बात, और बहुत काम की चीज है, है ना, या फिर हमारे पास इस प्रकार की कोई भी इक्वेशन है, है ना, ध्यान दीजिएगा, ये दोनों इक्वेशन समझाने की कोशिश करता हूं। तो हम जानते हैं कि यार यहां से हमारे पास इसकी जो वैल्यू होती है वो हमारे पास होती है एक्स स्क्वायर प्लस वन, है ना, तो इसमें नहीं आएगा हमारे पास ये वन उधर जाएगा, माइनस वन हो जाएगा और आगे प्लस माइनस होगा, तो इसको बोलते हैं x is equal to plus minus iota. अगर मैं आपसे ये बोलूं कि भैया इसकी वैल्यू क्या होगी, तो बेटा आप बोलोगे sir x is equal to plus minus one, इनसे कौन, इसमें कौन सी बड़ी बात है, है ना, इसमें कौन सी बड़ी बात है, बट सिंपल सी बात है। पर सुन, मैं कहा मेन कहानी यहां से शुरू होती है, ध्यान दीजिएगा। अगर आपसे बोला जाए कि x cube minus one is equal to zero, ये आपसे बोला जाए कि x cube plus one is equal to zero, भाई साहब यहां से समस्या आना स्टार्ट होता है बच्चों को। अब इसके रूट्स निकालने हैं आपको, यार इसके रूट्स कैसे निकालेंगे, है ना। आप बोलोगे गुरुजी कौन सी बड़ी बात है, है ना, निकाल लेंगे यार, बताओ क्या करना है इसके अंदर, है ना। सर ये आएगा x minus one, ये आएगा x square plus x plus one is equal to zero. Sir यहां से x is equal to one आएगा, यहां से x square plus x plus one is equal to zero आएगा। सर यहां पे हम निकालेंगे तो minus one plus minus b square minus four a c upon two, tension नहीं लेना sir, minus one plus minus root three iota by two, तो सर एक रूट तो ये होगा, दो रूट ये हो जाएंगे। ये होता है one omega and omega square, है ना, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूं तो बेटा जब इसको हम रखेंगे तो यार यहां से हमारे पास एक रूट ये आता है, ये आता है plus minus root three iota by two. भैया यहां तक समझ में आ गया, है ना। पर सुन, मेन समस्या कहां पे आना शुरू होती है, राइट, मेन समस्या कहां पे आना शुरू होती है यार, ये भी देख लो, चलो x power four plus one is equal to zero, x power four minus one is equal to zero. ध्यान दीजिएगा, सुन यहाँ पे मेन समस्या आना स्टार्ट हो जाती है। यार ये बात तो समझ में आ गई कि गुरुजी यार ये तो ठीक है, x is equal to one आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा, plus iota and minus iota आ जाएगा। आप बोलो सर कैसे कर दिया गुरुजी आपने, तो यार भैया टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इसको मैं लिखूंगा x square minus one, x square plus one is equal to zero, बेटा इसको जीरो रखें तो ये हमारे पास रूट आ जाएंगे। पर समस्या यहां पे आना शुरू होती है, है ना, x power four plus one, और यहां पे कंसेप्ट आता है डी मायवे थ्योरम का, है ना। और डी मायवे थ्योरम क्या होती है, किसी भी इक्वेशन, है ना, जिसका आपको लाइक एंथ रूट निकालना, जैसे हमारे पास ये फोर्थ रूट ऑफ यूनिटी है, इसको बोलते हैं। इसमें अगर आप इस प्रकार की कोई भी इक्वेशन आती है तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, minus one power one by four. तो सुनिए क्या आएगा हमारे पास, फोर्थ रूट ऑफ यूनिटी है ये, है ना, मतलब माइनस वन आएगा, कोई दिक्कत नहीं है ना। ऐसे अगर मैं आपसे बोलूं एक इक्वेशन कि x power five plus one, बताओ इसके रूट कितने होंगे, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, माइनस वन बाय फाइव हो जाएंगे, राइट, है ना। अगर आपसे बोलेगी यार भैया x power five minus one है तो क्या करेंगे, और टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, one power one by five हो जाएगा। पर रूट कैसे निकालोगे ये आपको ध्यान देने की जरूरत है, है ना। तो सुन किस प्रकार से निकालते हैं मैं आपको ये समझाने की कोशिश करता हूं। सुन यहां पे एक बात ध्यान देने की जरूरत है, मैं आपके सामने एक कंसेप्ट समझाता हूं, उससे आपको चीजें समझ में आएगी। मान लीजिए हमारे पास एक समीकरण है, है ना, x power four plus one is equal to zero, है ना। तो बेटा इसके अगर हमें रूट निकालना है तो कैसे हम इसके रूट्स निकालेंगे, राइट। तो बेटा हमारे पास क्या आएगा, x is equal to minus one power one by four. अब ध्यान दीजिएगा प्लीज, समझने की कोशिश करना। स्टूडेंट माइनस वन कब होता है, तो बेटा हम देखते हैं यहां पे, अगर मैं ऐसा लिख लूं cos pi plus iota sine pi, भैया ठीक है, कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन होती है, साइन पाई जीरो होता है। क्या मैं इसको ले सकता हूं, है ना, डी मॉइवर थ्योरम, है ना, बता रहा हूं अभी अंजलि जी, है ना, आएगा अभी, है ना। Cos pi plus iota sine pi, है ना, मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, है ना, ठीक है। इस सुन ध्यान दीजिएगा, मैं इसको यहां लिख सकता हूं। अच्छा मुझे बताओ बेटा, अभी मैंने बताया था कि e की पावर आयोटा थीटा जो होता है वो cos theta plus iota sine theta होता है, है ना। यहां पे अगर थीटा की वैल्यू पाई आ रही तो बेटा मैं इसको लिख सकता हूं e की पावर आयोटा पाई। अरे चलेगा भाई, कोई समस्या है क्या बेटा? बिल्कुल लिख सकते हो यार। तो x is equal to मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, क्या क्या लिख सकता हूं, या चलो ऐसा लिख लो यार, सबसे बढ़िया है ना। क्या लिख सकता हूं, cos pi plus iota sine pi हो जाएगा, राइट। पर आप बोलोगे सर यार गुरुजी पाई तो है पर थ्री पाई पे भी तो होगा भाई, माइनस वन जो है वो थ्री पाई पे भी होगा, फोर पाई, फाइव पाई पे भी होगा, भाई माइनस वन तो सब पे भी होगा। तो यार चलो मैं इसको ऐसा ना लिखूं, और मैं अगर ऐसा लिख दूं तो कोई दिक्कत है क्या आपको? Two n plus one pi plus iota sine two n plus one pi, है ना। जब भी ओड पाई होता है तब हमारे पास उसकी वैल्यू होती है। भैया लिख सकते हो आप। सुन प्लीज समझना, जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं वहीं पहुंचना। सुन आपको मैंने ये इसके बराबर लिखा, अगर मैं आपसे ये बोलूं कि मुझे इसकी पावर फोर करनी है, है ना, वन बाय फोर करनी है, तो टेंशन मत लो यार, मैं इसकी पावर वन बाय फोर लिख सकता हूं, चलेगा? अरे भाई समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा यार? भाई ये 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 वैल्यू किसके बराबर आएगी यार मुझे बताओ, ये आएगा क्या? ये आएगा e की power two n plus one iota pi.
भाई सही है। अरे कॉस ये प्लस आयोटा साइन है, तो ये जो वन बाय फोर है, है ना, ये इसके साथ मल्टीप्लाई हुआ तो वन बाय फोर यहां आ जाएगा। तो डी मॉइवर थ्योरम यही बोलती है मेरे भाई कि ये जो एक बटा चार है ये इसके एंगल में आ जाएगा। क्या आएगा बेटा, cos two n plus one pi by four plus iota sine two n plus one pi by four आ जाएगा। मेरी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? हाँ ना, मैं जवाब दे दूं। अरे भैया है ना, इसकी वैल्यू होती है एक बटा चार करेंगे आएगा, आ जाएगा। क्लियर है? सुन, अब अब इसके रूट्स निकालने हैं आपको, भाई टेंशन मत लो। हमारे पास चार रूट्स निकालने तो एन की वैल्यू सबसे पहले जीरो रखो, तो बेटा पहला रूट जो आएगा वो एक्स वन आएगा। बेटा रखो एन की जगह जीरो, तो ये आएगा हमारे पास cos pi by four plus iota sine pi by four. बेटा इसकी वैल्यू होती है वन बाई रूट टू, है ना, और ये होगा हमारे पास आयोटा बाय रूट टू। अब आप बोलोगे सुन एन की वैल्यू वन रख देते हैं, है ना। बेटा जब एन की वैल्यू रन वन रखेंगे तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, x two is equal to बेटा वन रखूंगा तो ये आएगा हमारे पास थ्री पाई बाय फोर, है ना। क्या आएगा बेटा, cos three pi by four plus iota sine three pi by four. बेटा यहाँ पे थ्री पाई बाय फोर पे जो कॉस होता है वो नेगेटिव होता है, सेकंड क्वाड्रेंट में आता है, और सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है, तो बेटा ये आएगा माइनस का one by root two plus iota by root two. बेटा ये सेकंड रूट होगा, चार रूट निकलेंगे, है ना। फिर मैं आपसे बोलूँ n is equal to two, तो बेटा इसका तीसरा रूट निकलेगा, क्या आएगा बेटा, यहाँ रखेंगे दो पाँच, है ना, तो ये आएगा five pi by four plus iota sine, बेटा ये आएगा हमारे पास थर्ड क्वाड्रेंट, और थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों ही नेगेटिव होते हैं, तो माइनस का one by root two minus का आयोटा बाय रूट टू आ जाएगा। फिर मैं आपसे बोलूँ कि n is equal to three, है ना, तो बेटा ये आएगा हमारे पास एक्स फोर, तो ये आएगा कॉस, बेटा यहाँ पे रखेंगे हम थ्री, तो छः और एक सात, तो ये आएगा seven pi by four plus iota sine seven pi by four. बेटा ये आएगा फोर्थ क्वाड्रेंट में, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव होता है और साइन नेगेटिव हो जाता है ना। तो बेटा इस तरह से हम यहाँ पे इसके रूट्स निकालते हैं। पर आपके मन में सवाल उठेगा कि गुरुजी यार ये बात तो समझ में आ गई यार, ये बता दो यार, आपने जो अभी बताया था ना एक्स क्यूब वाला है ना सर, ये x cube plus one is equal to zero, sir इसके रूट बताओ यार, इसके रूट भी इस तरह से निकाल सकते हैं क्या हम? यार बिल्कुल निकाल सकते हो, निकालो देखो कैसे करेंगे, है ना। ये लिखोगे x cube is equal to minus one, बेटा मैं लिख सकता हूँ x cube is equal to, इसको लिख दूं मैं two n plus one pi plus iota sine two n plus one pi, भैया ठीक है। और ये जो थ्री है ना बेटा इसको उधर लेके जाओ और पावर वन बाई थ्री कर दो। भैया समझ में आ रहा है क्या नहीं आ रहा? ये वन बाई थ्री कहाँ आ जाएगी, अंदर आ जाएगी, है ना। किसी भी समीकरण के आप रूट्स निकाल सकते हो ना, two n plus one pi by three plus iota sine two n plus one pi by three आ जाएगा। भैया समझ रहे हो? अब एन की वैल्यू जीरो रख दो, बेटा एन की वैल्यू जीरो रखोगे तो पहला रूट हमारे पास क्या आएगा बेटा, ये आएगा cos pi by three plus iota sine pi by three. बेटा कॉस पाई बाय थ्री की वैल्यू कितनी होती है हमारे पास, आ, ये होती है वन बाई टू, है ना, और ये होती है iota root three by two. बेटा इसे लिख सकते हैं इसको one plus iota root three by two, बेटा पहला रूट ये हो जाएगा। अगर मैं एन की वैल्यू वन रखूं तो बेटा वन रखेंगे तो ये आएगा हमारे पास three pi by, I think one रखेंगे यहाँ पे तो ये आएगा हमारे पास थ्री, तो बेटा ये आएगा कॉस पाई।
plus iota sine pi हो जाएगा ना। बेटा या तो कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन होती है, तो बेटा यहाँ से हमारे पास इसका सेकंड रूट ये हो जाएगा। अब एन की जगह टू रख देता हूँ, है ना बेटा, जैसे ही एन की जगह टू रखूंगा तो यार ये आएगा हमारे पास एक्स थ्री, है ना, I think ये आएगा भैया एक्स वन ले ले इसको, एक्स टू ले ज़्यादा अच्छा रहेगा ना। तो बेटा यहाँ पे क्या आएगा, टू रखेगा तो चार और एक पाँच, है ना, तो ये आएगा हमारे पास cos five pi by three plus iota sine five pi by three. बेटा ये आता है हमारे पास कौन से क्वाड्रेंट में आता है बेटा, सेकंड क्वाड्रेंट में आता है ना, I think, हाँ सेकंड क्वाड्रेंट में आएगा। और सेकंड क्वाड्रेंट में ये हमारे पास क्या आता है, नेगेटिव हो जाता है, तो ये आएगा माइनस का वन बाई टू प्लस का यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा बेटा, iota root three by two, है ना। तो यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी। I think second quadrant में आएगा ना, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है ना, हाँ वही कह रहा हूँ, फोर्थ में आएगा ना, ये फोर्थ में आएगा तो फोर्थ में तो ये पॉजिटिव होगा, है ना, और ये आएगा iota root three by two. हाँ ऑब्वियसली इसका कॉन्जुगेट आना चाहिए, तो बेटा तीनों रूट इसके आ जाते हैं, one minus iota root three by two, है ना। बेटा ये हमारे पास रूट्स आते हैं और यही मैंने आपको निकालना सिखाया है ना। अपॉन में थ्री कैसे है, अरे मेरे भाई थ्री इसलिए आएगा, इसको हम लिख सकते हैं ई की power two n plus one pi iota की पावर वन बाई थ्री। इसको लिखेगा तो बेटा तू इसको लिख सकता है वन पाई बाय थ्री आयोटा। अब इसको खोल दे वापस, cos two n plus one pi by three plus iota sine two n plus one pi by three. बोल समझ में आया कि नहीं आया? अरे क्लियर है कि नहीं है भाई, समझ में आया? चले जी आगे बढ़ते हैं, है ना। सुन एडिशन ऑफ वेक्टर बता दिया, difference of multiplication of vectors बता दिया, डिवीजन ऑफ वेक्टर्स बता दिया, मॉडुलस मैंने आपको बता ही दिया कैसे निकालते हैं, है ना। इसमें इनवर्स कैसे निकालते हैं, है ना। अगर हमारे पास कोई भी Complex Number दे रखा है उसका इनवर्स कैसे निकालते हैं। कोई आपसे ये बोले कि भैया मुझे इसका इनवर्स चाहिए, किसका चाहिए इनवर्स? आपसे बोला जाए कि टू प्लस थ्री आयोटा का इनवर्स क्या होगा, है ना। तो बेटा इनवर्स के लिए हम क्या करें यहाँ पे, इसका वन अपॉन करके, बेटा ये z हमारे पास दे रखा है, आपसे पूछा जाए कि what is the z inverse, तो बेटा कुछ नहीं करना, टू प्लस थ्री आयोटा, बेटा क्या करो टू माइनस थ्री आयोटा से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड, इसको उल्टा कर दो, है ना। फिर इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा two minus three iota divided by कितना आएगा बेटा four plus nine, that is two minus three iota divided by thirteen, ये इसका क्या हो जाएगा, इनवर्स हो जाएगा, राइट। ये आपको ध्यान देने की जरूरत है। स्टूडेंट अगर हमारे पास दो Complex Number है तो अलग अलग हो जाते हैं, है ना। अगर मोड में देखा तो अलग अलग हो जाएंगे, है ना। अगर जेड वन जेड टू का कॉन्जुगेट है तो ये अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, है ना। तो ये कुछ प्रॉपर्टी है जो आप सभी को याद रखने की आवश्यकता है। इसमें मैंने बता ही दिया यहाँ पे कोई भी हमारे पास नंबर है उसको Complex Number में कैसे रिप्रेजेंट किया जा सकता है, तो आपको कोऑर्डिनेट देखना पड़ेगा, उसके हिसाब से आप यहाँ पे क्वाड्रेंट डिसाइड कर सकते हैं, राइट, है ना। ये मैंने बता दिया पोलर फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, मुझे लगता है आप सभी को पता हो ही गया होगा। Student this is the first question, please try. आपसे पूछा जा रहा है कि इसको पोलर में कन्वर्ट कर दीजिए। तो स्टूडेंट कैसी लगी आपको क्लास? अगर आप इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप मैथ्स केयर ऐप पे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकते हैं, जहां पर हमने ये वाली क्लास के जो क्वेश्चंस है मैथ्स केयर ऐप पे हमने क्वेश्चंस को करवा रखा है, जो कि आप यहां पे जाके देख सकते हैं। मैथ्स केयर ऐप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। अगर आप csir net, gate, cuet pg, iit jam, rpsc first grade, second grade या किसी भी टीजीटी पीजीटी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके बेसिक्स को क्लियर करने के लिए सीरीज आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। अगर इन क्लासेस को लाइव लेना चाहते हैं तो मैं रात को 9 से 10:30 इस क्लास को लेता हूं, Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday, जो कि आप ये वाले चैनल पे इस क्लास को लाइव भी ले सकते हैं। पर ये सिर्फ लाइव होती है, रिकॉर्डेड आपको नहीं मिलती है। रिकॉर्डेड के लिए आपको इस चैनल पे बाकी और भी क्लासेस दिख जाएगी जिसका थ्योरी पोर्शन हमने करा रखा है। क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए आप मैथ्स केयर ऐप पे आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं।